नमस्कार दोस्तों, स्वागत है पीडब्ल्यू OnlyIAS में। आज सुप्रीम कोर्ट का एक और लैंडमार्क फैसला आया है, वो भी इलेक्शन से कुछ ही चंद महीने पहले। अब इस फैसले की और ज्यादा अहमियत तब बढ़ जाती है जब हम इस फैसले को पढ़ते हैं कि ये किसके अराउंड है। ये है Electoral Bonds के अराउंड। Electoral Bonds हमें का, काफियों को पता होगा कि Electoral Bonds एक स्कीम आई थी 2016-17 में। वो इसलिए आई थी कि जो पॉलिटिकल पार्टीज को जो चंदा दिया जाता है, अब उस चंदे में अगर कहीं ब्लैक मनी इन्वॉल्व हो तो उसको हटा दी, तो, तो उसको पकड़ा जा सके या ब्लैक मनी कम हो सके। इलेक्शन में जो फाइनेंसिंग होती है पार्टीज की, क्योंकि पार्टीज को खर्चा करना होता है चुनाव लड़ने के लिए, अब जो वो पैसा आता है वो पैसे का सोर्स क्या हो, वो पैसा कौन दे सकता है, जो कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को हम और आप भी फंड कर सकते हैं, हम चंदा दे सकते हैं, कंपनियां भी चंदा दे सकती हैं। अब इसी को ही Electoral Bond के फॉर्म में हम पॉलिटिकल पार्टियों को डोनेशन दे सकते हैं। इसी के ऊपर केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में और पिछले साल नवंबर में इसकी हियरिंग हुई थी। तब क्या हुआ था कि पांच जजेस की बेंच ने, एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने इसको तीन दिन तक इस मैटर को सुना और और हमारे देश के अटॉर्नी जनरल, इसके अलावा तुषार मेहता जी सॉलिसिटर जनरल, ये सारे लोगों ने यूनियन सरकार के साथ के साथ खड़े होकर अपने अपने पक्ष दिए थे। इसके अलावा जो ऑपोजिशन यानी कि जो पिटिशनर थे, सीपीआईएम पार्टी थी, एडीआर संस्था थी, तो इन लोगों ने बोला था कि ये जो स्कीम है ये बहुत ही ओपेक है, बहुत ज्यादा इंपार्शियल है, इस स्कीम का कोई मतलब नहीं है और जो रूलिंग पार्टी है केवल ये उसी के फायदे के लिए है। अब Electoral Bond Scheme को आज सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला देके ये बोल दिया कि Electoral Bond Scheme unconstitutional है, नल वॉइड, नहीं बिक सकते Electoral Bonds. और इसके अलावा साथ ही एसबीआई जो कि एकमात्र बैंक था जो Electoral Bond में डील कर सकता था, उसको बोल दिया सारी की सारी डिटेल दो अब इलेक्शन कमीशन को। अब ये फैसला बहुत अहम है हमारी डेमोक्रेसी के लिए और ये समझने के लिए कि कितने इंपॉर्टेंट है हमारे राइट टू इंफॉर्मेशन, हमारा राइट टू प्राइवेसी। जब Electoral Bond Scheme आई थी तो हम उसको बोलते थे ईबीएस, ठीक है। जब ईबीएस स्कीम आई तब ईबीएस स्कीम के आते आते कुछ और एक्ट्स में भी अमेंडमेंट हुए थे, जैसे इनकम टैक्स एक्ट में 13A sub clause B में अमेंडमेंट हुआ था। फिर हमारा आरपीए यानी कि हम जो आरपीए 1951 जिसके अकॉर्डिंग हम अपना चुनाव करते हैं, हम उसका सेक्शन 29C इसमें अमेंडमेंट हुआ था। इसके बाद section 183 clause 3 of the companies act इसमें भी अमेंडमेंट हुआ था। इन सभी अमेंडमेंट्स को सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि नल एंड वॉइड, नहीं टिक सकते, ये unconstitutional है, नहीं चल सकते। रीजन बीइंग क्योंकि एक तरफ ये अमेंडमेंट है और एक तरफ है हमारे देश में संविधान का राइट टू इंफॉर्मेशन, ठीक है, कि हमारे देश का right to freedom of speech है हमारे पास 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज ए भी है। अब याद कीजिए जब एक तरफ इतना बड़ा हमारा जब संवैधानिक अधिकार है और एक तरफ ऐसे अमेंडमेंट है, तो जाहिर बात है सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि हमें यह चेक करना होगा कौन ज्यादा ऊपर रहेगा।
यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो 19 क्लॉज 1 सब क्लॉज ए है, हमारा फंडामेंटल राइट जो हमारे लोगों को फ्रीडम ऑफ स्पीच देता है, जो हमारे लोगों को ये बोलता है कि आप अपनी बात कह सकते हो, आप, आप अपनी बात लिख सकते हो, अपनी बात बता सकते हो, ये आपका अधिकार है, मौलिक अधिकार है। अब इसी अधिकार को ध्यान में रखते हुए ये अमेंडमेंट्स टिक नहीं सकते, सॉरी नहीं हो, नहीं हो सकता। अब दूसरी चीज ये भी कि कंपनीज एक्ट में एक अमेंडमेंट था सेक्शन 182 क्लॉज 1, उसके तहत जो पॉलिटिकल पार्टीज को जो पैसा दिया जा रहा है, क्या उसकी वजह से इलेक्शन फ्री हो पा रहे हैं, फेयर हो पा रहे हैं, ये हो पा रहा है कि नहीं कि इलेक्शन जो है वो फेयर है सबके लिए, क्या ये चेक हो सकता है? क्योंकि ये जो सेक्शन 182 क्लॉज 1 था, ये ये कहता था कि पॉलिटिकल पार्टीज को चंदा देना कंपनियां दे सकती हैं, ठीक है। अब क्या ये चंदा देना, क्या उससे पॉलिटिकल पार्टीज का कोई हित हो रहा है, उससे कोई फायदा हो रहा है, क्या उससे कोई नेक्सस बन रहा है आपस में, क्या उससे कोई इन पार्टीज में और कॉर्पोरेशंस में कोई एक जिसे कहते हैं क्विड प्रो को जैसी कोई स्थिति हो सकती है? क्योंकि मनी एंड पॉलिटिक्स शुरू से ही रहा है, मनी और पॉलिटिक्स का दामन हमेशा एक साथ रहा है। अब इसी चीज को सोचते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं हो सकते हैं ये अमेंडमेंट, ये वैलिड नहीं है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, अगर देश में लोकतंत्र की हत्या नहीं होनी है तो इन अमेंडमेंट्स को टिकना नहीं है, यहाँ पे जाओ यहाँ से। फिर इन अमेंडमेंट्स को बोल, फिर आज सुप्रीम कोर्ट ने जब ये फैसला दिया तो सीजेआई पांचों जजेस ने यूनानिमस फैसला दिया है, एक ही साथ फैसला दिया है, कोई डिफरिंग ओपिनियन नहीं है। एक जज ने दूसरे रीजन की वजह से भी सेम ही ओपिनियन में, आ, मैं, आ, मैं अपना फैसला दिया, दैट इज 5-0। अब इसके पे, अब इसको बोलते बोलते सीजेआई सर ने बोला कि देखो कुछ मत सोचो, बस आप ये सोचो कि शुरू शुरू में ऊपर ऊपर से अगर आप देख भी रहे हो तो हाँ, पार्टीज को पैसा देना एक तरीके से जो कंट्रीब्यूटर है, जैसे हम और आप अगर पार्टी को पैसा देते, चंदा देते हैं, तो हम एक कंट्रीब्यूटर हैं, हम इलेक्शन में भागीदार हैं, हम अपनी डेमोक्रेसी में, हम अपने जो, जो हमारा एमपी एमएलए है, हम उनके साथ हमारा एक जुड़ाव हो रहा है, पर, पर इस, इस जुड़ाव के साथ साथ ये बहुत कुछ पॉसिबल है। ये access also translates to influence over policy making, के इसकी वजह से आप और आपके एमपी एमएलए के बीच में हो सकता है दोस्ती यारी ज्यादा हो जाए और पॉलिसी मेकिंग यानी नीतियां बनाने में हो सकता है आपका कुछ अनफेयर एडवांटेज हो। ये नहीं होने देना है। यहां पे पॉसिबिलिटी है कि फाइनेंशियल कंट्रीब्यूशन जो हो रहे हैं, जो पैसे का जो, जो भी ज्यादा, जितना ज्यादा <clears throat> भागीदारी हो रही है, वो एक पॉलिटिकल पार्टी के स-, के साथ मिलके एक क्विड प्रो को वाली स्थिति पैदा हो सकती है। ये नहीं होने देंगे हम, नहीं हो सकता। अब electoral bond scheme जो है और इसके अलावा जो भी और प्रोविजन जो आ रखे थे, जो अभी तक आपने अमेंडमेंट किए थे, they infringe upon the right to information of the voter by anonymising the contributions. जब आपने ये नहीं बताया कि चंदा देने वाला कौन है, तब आपने एक आम इंसान, एक आम वोटर का राइट टू इंफॉर्मेशन छीन लिया। ये नहीं हो सकता है। यही तो Electoral Bond का सारा खेल था। Electoral Bond का यही एक आर्ग्यूमेंट था। इस, इसके अगेंस्ट हम ये कहते थे कि Electoral Bond के साथ एक चीज हो रही है, वो ये है कि यहां पे कोई पता नहीं है। अब मान लो ये एक कंपनी है, ये एक कंपनी अगर यहाँ खड़ी है, इस इस कंपनी ने ये गई बैंक के पास, बैंक से इन्होंने बोला कि हम कि हम लाए आपके पास पांच लाख रुपए, इस पांच लाख रुपए के हमको Electoral Bond दे दो, ठीक है, बैंक दे देगी, बैंक Electoral Bonds इस कंपनी को वापस देगी और ये कंपनी Electoral Bond ले जाके किसी पार्टी को दे सकती है। अब ये कौन सी पार्टी को दे सकती है? ये किसी और बायर को भी दे सकती है जो कोई और अदर बायर है, या हो सकता है कि खाली पार्टी पार्टी को दे दे बस जाके। अब वो बायर हो सकता है कि डर के मारे वो वो और कोई बायर ना खरीद पाए ये बॉन्ड, खाली वो पार्टी खरीद सके। अब यहां पे पब्लिक को नहीं पता है, खाली बैंक को पता है कौन पैसा देने आया था, खाली फाइनेंस मिनिस्ट्री को पता है कौन पैसा देने आया था, खाली रूलिंग पार्टी को पता है कौन पैसा देने आया था, कोई और इसके कोई और इसके अलावा कोई नहीं जानता है कि ये पैसा कहां गया, किसने दिया था, किस पार्टी को जा रहा है। तो ये रूलिंग पार्टी जो ऑलरेडी जो ऑलरेडी सत्ता में है, ये उसके पक्ष में था, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इलेक्शन तो फ्री नहीं मान सकते हम, इलेक्शन तो हम फेयर नहीं मान सकते अगर ये Electoral Bond Scheme है तो नहीं हो सकता है। अब ये जो अमेंडमेंट हुआ है आरपीए में, no single donation level data has to be shared by the party, कोई बता ही नहीं रहा, कोई भी पार्टी कितना भी मांग रहे हैं डेटा नहीं है, क्योंकि अमेंडमेंट हो चुका है। अब कानून तो ये कहता है साहब नहीं बताएंगे तो नहीं बताएंगे, ठीक है। No information on which party receives funding from which company, कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, कौन सी कंपनी कौन सी पार्टी को पैसा दे रही है, हमें अगर पता ही नहीं हो तो हम कैसे उन कंपनियों के प्रति एक अपनी धारणा बनाएं, कैसे उन पार्टियों के प्रति कोई कोई अपनी धारणा बनाए, कोई ओपिनियन बनाए, फिर हम कैसे वोट दें अपना। तो हमारी डेमोक्रेसी का, हमारे चुनाव का फिर हमारा जो रिजल्ट आएगा, क्या वो इंपार्शियल होगा? नहीं। क्या वो आ, क्या वो इल इन्फॉर्म्ड होगा? यस। क्या वो जो रिजल्ट आएगा वो क्या स, क्या वो सच होगा? नहीं। तो इसलिए जरूरी है कि ये साइफन अगर हमें रोकना है ब्लैक मनी का, तो उसके लिए Electoral Bond Scheme ही जरूरी नहीं है। यही सुप्रीम कोर्ट ने आज बोला। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि अगर आपको लग भी रहा था कि अगर आप सोच रहे थे कि ये जो आपको ब्लैक मनी अगर रोकना है, कि भले ही आप कह रहे हो हमसे कि ठीक है, जो आपका Electoral Bond Scheme आने का एक रीजन, एक ऑब्जेक्टिव था कि हमें ब्लैक मनी रोकना है, तो इस ऑब्जेक्टिव को पूरा करते हुए आप Electoral Bond Scheme लेके आए, पर ब्लैक मनी को रोकने के लिए Electoral Bond Scheme के आगे भी और सारे प्रावधान हैं, आपने वो क्यों नहीं किए, क्यों नहीं लगाए वो। अब यहां पे हमारा एक टेस्ट होता है, रेस्ट्रिक्टिव मीन्स टेस्ट, यानी कि हम ये देखते हैं कि कितना ज्यादा किसी चीज पर रोकथाम लगाना सही है। तो आप ये देख रहे हो कि आपने कि आपको कि आपको ब्लैक मनी रोकनी थी, तो आप Electoral Bond Scheme लेके आ गए that there are other means other than electoral bond schemes to achieve the curbing of black money, even assuming it to be a legitimate objective. कि आपका ऑब्जेक्टिव अगर था भी, ये मान लेते हैं, ठीक है, तो भी electoral bond scheme is not perfect, is not is is not the only solution, ये नहीं हो सकती है। अब सामने सामने दिख रहा है acknowledging the right of informational privacy, कि एक कि एक आदमी का अधिकार भी तो होता है प्राइवेसी, कि मैं चाहता हूं कि मेरी के कि अगर मैंने कि अगर मैंने चंदा दिया है इस पार्टी को और वो पार्टी अगर हार गई, कोई और पार्टी अगर सत्ता में आ जाए, तो मेरी आइडेंटिटी रिवील ना हो जाए, क्योंकि मेरी प्राइवेसी भी तो है, फिर बाद में मुझे कहीं ऐसा नहीं हो कि मेरे ऊपर कोई रेट्रीब्यूशन हो जाए, मुझे दिक्कत हो जाए। तो सीजेआई सर ने बोला कि ये जो डबल प्रोपोर्शनैलिटी स्टैंडर्ड है was applied to balance the conflicting rights to information and also the informational privacy.
दोनों जगह हम इसको अप्लाई कर रहे हैं। एंड ये आपका Electoral Bond Scheme कहीं भी स्थिर नहीं हो रही है, कहीं भी आप कहीं भी अटक नहीं पा रही है, हमारे सामने नहीं, ये नहीं संभल पा रही। इसी के साथ साथ जो अमेंडमेंट हुए थे इनकम टैक्स एक्ट में, कंपनीज एक्ट में, आरपीए में, वो सारे के सारे अमेंडमेंट भी null and void, unconstitutional, declared unvalid, ठीक है, इनवैलिड हो गया। अब इसके बाद आई क्वेश्चन एसबीआई के ऊपर कि अब आप, कि अब आइए आप इधर। यहां पे कोर्ट ने बोला कि ये जो इशूइंग बैंक है SBI, shall herewith stop the issuance of all the electoral bond, जहां जहां Electoral Bonds की बिक्री हो रही है रोक दो, कोई अब और नहीं इशू होंगे। फिर इसके बाद उन्होंने बोला कि जितनी भी Electoral Bond बिके हैं, Electoral Bond लोगों ने खरीदे हैं, किसी पार्टी ने एनकैश कराया है, वो डेटा आप 2019 से लेके, जो हमारा इंटरिम ऑर्डर तब आया था अप्रैल 12 को, तब से लेके 2019 से लेके आज तक का डेटा आपको फर्निश करना है to the Election Commission of India. के इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को सारा डेटा देके आओ, कौन कौन किस पार्टी ने कितना इनकैश कराया है, किस बायर ने ये Electoral Bond खरीदे थे हमसे, ये सारी चीजें आपको अब देनी पड़ेगी। ये सारी, ये सारी इंफॉर्मेशन आप रिवील करो, पब्लिक होंगी, लोगों को पता चले क्या हो रहा है, ठीक है। इसके बाद ही एसबीआई ने बोला, ये सॉरी कोर्ट ने बोला कि SBI shall submit the above information to the ECI within 3 weeks from today, that is 6 मार्च तक आपको, आपको जरूरी है कि सारी इंफॉर्मेशन पहुंचा दो उनको। इसके बाद ये बोला गया कि ईसीआई, इलेक्शन कमीशन खुद, अब Election Commission publish the information received from the SBI on its website, ये अपनी, ये अपनी वेबसाइट बताएंगे 13 मार्च तक, ठीक है, बता दो, ये बहुत जरूरी है। फिर Electoral Bonds जिनकी अभी वैलिडिटी बची है 15 दिन की, ठीक है, पर अभी वो एनकैश नहीं हुए हैं, तब ऐसा होगा कि उनको रिटर्न कर दिया जाएगा, shall be return by the political party to the purchaser, issuing bank shall then refund the amount to the purchaser's account. जिसने, अगर मैं गया था, मैं बैंक में जाके मैंने अपना कोई एक, एक खरीदा Electoral Bond, मैंने जाके पार्टी को पकड़ा दिया, वो पार्टी के पास अभी Electoral Bond रखा हुआ है, उन्होंने एनकैश नहीं कराया था और उसकी 15 दिन की वैलिडिटी और थी, ठीक है, तो जाके अब पार्टी वापस बैंक के पास जाएंगी और बैंक वापस मुझे ये पैसा रिफंड कर देगा, ये बोल दिया गया। कितने बड़े बड़े एडवोकेट्स ने ये केस लड़ा था, सुना था, कपिल सिब्बल जी, प्रशांत भूषण जी और <clears throat> शदान फरसाद जी, ठीक है, निजाम पाशा जी सीनियर एडवोकेट हैं, विजय अंसारिया जी, ये सब लोग आए थे। उधर अटॉर्नी जनरल थे हमारे, सॉलिसिटर जनरल थे हमारे, और ये लोग आए थे। तो इन्होंने यूनियन सरकार की बात करी थी कि सर हमारे पास कुछ पॉइंटर्स हैं। फिर, फिर, अ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं मान सकते हैं, दिस डज नॉट स्टैंड। एक बैकग्राउंड जान लो इसका, जब ये केस चल रहे थे, कोई अकेली एक केस नहीं था ये, ऐसे बैच ऑफ पिटिशंस थे, कई सारे ऐसे इकट्ठे इकट्ठे पिटिशंस आए थे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा एक साथ सुन लेंगे इनको, आसान हो जाएगा, अभी दे देते हैं इसका आंसर। सुप्रीम कोर्ट ने आज लैंडमार्क फैसला दिया इन बैच पिटिशंस पे। तो एक कांग्रेस की, अ, लीडर हैं जया ठाकुर जी, सीपीआईएम पार्टी है, और एक हमारी संस्था है जिसकी हम रिपोर्ट पढ़ते हैं, ADR, Association for Democratic Reforms. ये एडीआर संस्था है जो सारी डिटेल निकाल के लाती है कि कौन से नेता, कौन से एमपी, कौन से एमएलए के ऊपर कितने, अ, कितने चार्जेस लगे हैं, करप्शन के मैटर लगे हैं, क्रिमिनल चार्जेस लगे हैं, कुछ भी लगे हैं। तो इस संस्था के साथ मिलके कई सारी बैच पिटिशन फाइल हुई थी। यहाँ पे ही लोगों ने पूछा था कि सर ये जो इतना ओपेक प्रोसेस है, ये जो इतना इम्पार्शियल, ये जो, ये जो इतना, ये पार्शियल है, बायस्ड है ये स्कीम, ये स्कीम नहीं चल सकती है, ये फाइनेंस बिल मान के इसको पास किया गया था, इस पे हमें, इस पे हमें बात करनी है, सुप्रीम कोर्ट प्लीज, प्लीज पे फैसला दे। तो ये फैसला आज आया, सुप्रीम कोर्ट ने बहुत बड़ा एक डिसीजन दिया है हमारी लोकतंत्र के लिए, हमारे इलेक्शंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फैसला है ये, और ये फैसला इतिहास में दर्ज होगा कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वर्ड्स में सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। जब पांचों जजेस ने साथ बैठ के बोला कि एक भी डिफरिंग ओपिनियन नहीं है, सब लोग ये मान रहे हैं कि electoral bond scheme is unfair, electoral bond scheme is opaque, electoral bond scheme जो है बहुत ही ज्यादा एक रूलिंग पार्टी के फेवर में है। विद दिस हम इस न्यूज को यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। इस न्यूज में और डेवलपमेंट होगा, अगर इस पर कोई रिव्यू पिटीशन होती है हम उसको फिर टेकअप करेंगे। Till then you keep studying, stay safe, good luck.